साथियों, हम लोग जब चार जून के नतीजे चल रहे थे, मैं तो अपने काम में कुछ बेस्त था, बाद में सौनफे नहराज चुरू हो गए, तो मैंने किसी को पूछा यार ये तो ठीक है आकड़े माकड़े तो, मुझे ये बताओ कि EVM जिंदा है कि मर गया? क्योंकि ये लोग ताई करके बैठे थे, कि भारत के लोगतंत्र और लोगतंत्र की प्रक्रिया के प्रदी विश्वासी लोगों का उड़ जाए, और लगासार EVM को गालिज देना, और मुझे तो लगता था कि साइदी इस बार, वो EVM की अर्थी निक्या जुलूस निकालेंगे, लेकिन चार जुन शाम आते आते, उनको ताले लग गए, EVM ने उनको चुप कर दिया, ये ताकत है भारत के लोगतंत्र की, ये ताकत है भारत के निस्पत्ता की, ये भारत की ताकत है भारत के चुनावी तंत्र की, चुनावायो की, और मैं मानता हूँ कि ये, आशा करता हूँ कि, पांच साल तो अब EVM साइद मुझे नहीं सुराइजेगा, लेकिन जब 29 में हम जाएंगे तो फिर से साइद EVM को लेकर करके नाजनी की चुरुआ करीए, लेकिन के सुत्रे की सब्बाब बहुत कावब है, आशा कि ये, आशा कि चुनाव के समय मैं ने पहली बार देगा, सुप्रीम कोड के दर्वाजे खट-खटाए गए, बाती, बाती के अपने केशन, और एक ही टोली थी, और लोग तंतर के प्रतिक दिन का भरो भार अभिस्वास हैसे लोग, सुप्रीम कोड का उप्योग करते हुए, कैसे रुकावट डाले, इसका निरंतर प्यास करते रहे और चुनाव आयोक की ताकत का एक बड़ा हिस्सा, अदालतों में, इस पी कबर्स में, चुनाव के पी कबर्स में, यहनि कितनी निराशा लेकर के, यह लोग मैदान में आये थे, कि उन्होंने पूरा हमला उसी इंस्टिटूट पे लगा दो, ताकि चुनाव के कोई भी पर अदाम कर लें, यह शड़ियंत्र का हिस्सा था दोस्तों, और कभी भी देश उनको माप नहीं करेगा, साथियों, इंडी गड़बंदन वाले, जब यही भी इनका विरोग करते हैं, तो मैं सिरफ एक चुनाव के रूप में नहीं देखता, मैं मानता हूँ यह लोग मन से, पिछली शताबदी के सोच वाले लोग है, जब टेक्नलोजी को हम महत्वों न समते हैं, जब टेक्नलोजी स्विकार करने को तयार है, और यह सिरफ EBM में दिखाई दिया ऐसा नहीं, UPI में दिखाया, जब हमने कहा हैं, हिंदुस्तान के लोग डिजिटल ट्रांजेक्शन कर जब टेक्शन के दुनिया में आज उदुतान का नाम होगा है, मानने को तयार नहीं, आधार, आज देश के पहचान बना है, मैं तो देख रहा हूँ कि मुझे कई देश कहते हैं, हमें आधार के पद्ददी से आगे बढ़ना है, आप कैसे मदद कर सकते हैं, उस आधार को रोकने के लिए सुप्रीम कोड में बार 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 जाकर के परिशानियों पता हैं, यानि मूलत है, ये प्रगतिर के विरोधी, आधुनिक्ता के विरोधी, टेक्नोलोजी के विरोधी, इंडी अलाइंस, हमने देखा है, साथियों इस देश के लिए, ये भी चिंता का विशय है, कि विश्व में भारत के लोकतंत्र की ताकत को कम आकने का प्रयाज़, और कितना एक्स्ट्रीम है, मैं दुनिया में ढोल पीट रहा हूं, कि हम मदर अप डेमोक्रेसी हैं, और ये दुनिया में जाकर बता रहे हैं, नहीं नहीं हमारे देश में तो डेमोक्रेसी हैं कुछ नहीं को मोधी बैठ गया है, ये चाय बेचने वाला यहां पहुंच कैसे गया, कुछ तो गड़बड़की होगी, ये जो इनकी मनस्तिती है, भारत के नागरीकों को चुनाव प्रक्रिया के प्रति अविस्वात पजा कड़ेका जोन का सडियंत्र है, मैं मानता हूँ कि अब दुनिया भी भारत के लोक्तंत्री की विविदता, विशालता, व्यापकता, गहनता, इन सबको भी जानने समझने के लिए आकरशित होगी, ऐसे इस चुनाव के नतीज़े में देख रहा है। और चार तरीकों काउंटी इस बीच की चीज़ों को आप देखिए, योजना बत तरीके से देश को हिंसा की आग में जोकने क्या भाशा बयान दिये जाने थे, यहाँ इखटे होना, यहाँ पहुँचना, यहाँ करना, कुछ लोग इस चीज़ को गंभी नहीं लेते हैं, ल अब भारत के लोकतंत्र को पहले उसकी ववस्ता को अनाधर करते हो, अब परिणाम आने से पहले एक ऐसा महोल बना दो, कि बस आग लगा देंगे, हर प्रकार जिन शब्दों का अर्थ यही निकलता है, उन्होंने देश को उस दिशा में ले जाने का प्रयास किया था, लग प्रने के लिए नहीं होता है, लेकिन हर प्रकार से कोशिज है ही की गया है, साथियों, मैं मानता हूं कि यह दोहजार चोबिस के लोकसभा के चुनाओ के जो नतिया है, हर परामिटर से देखेंगे, दुनिया यह मानती है और मानेगी कि यह एंडिये का महा विजय है,